hello everyone तो आज हम बनाएँगे dahi wali hari mirch, जो कि पाँच मिनट में बनके हो जाती है तैयार और आपके खाने के स्वाद को बहुत ही ज़्यादा बढ़ा देती है। तो इसके लिए मैंने हरी मिर्च ली है, इसके हमने डंठल हटा दिए, अच्छे से धोया और बीच में से ऐसे कट लगा देना है हरी मिर्च को। और इसके लिए मसाले जो हमने लिए हैं वो है नमक, लाल मिर्च, हल्दी, हींग, जीरा पाउडर, आमचूर पाउडर, साबुत धनिया और साबुत मेथी दाना। तो सबसे पहले पैन में डालेंगे सरसों का तेल, इसमें डालेंगे हींग, साबुत धनिया और मेथी दाना। पहले इन मसालों को भून लेंगे क्योंकि ये साबुत मसाले हैं और हल्का सा ब्राउन करेंगे, इनको साबुत ही डालिएगा, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। फिर उसके ऊपर डाल दी हमने हरी मिर्च और थोड़ा सा हिलाएँगे, फ्लेम को रखेंगे हाई। और फिर इसमें हमने सब अपने जो मसाले थे बाकी बचे हुए, नमक, लाल मिर्च, हल्दी, जीरा पाउडर, भुना जीरा पाउडर और आमचूर मसाला, इनको मिलाकर हमने इसको अच्छी तरह से मिक्स कर देना है। देखिए इसका कलर चेंज होने लगा, हल्की सी ब्राउन हो जाएँगी। तो इसमें हमने एक कटोरी भर के डाल दिया है दही। फ्लेम को बिल्कुल हाई रखना है, अच्छे से मिक्स कर दीजिए ताकि दही फटे ना और अच्छे से इसका टेस्ट मिर्ची में आ जाए। फ्लेम को हाई रखते हुए हम इसको कुक करेंगे और देखिए हिलाते जाइए। और देखिए इसने अपना पानी छोड़ दिया है, इसने दही ने। और एकदम से दही को जब हम हाई फ्लेम पे कुक करेंगे तो बिल्कुल गाढ़ा सा हो जाएगा। इसको हमने पाँच मिनट के लिए मिर्ची को ढक के पकाना है ताकि ये गल जाए। और आफ्टर फाइव मिनट्स देखिए, वाओ, कितना ब्यूटीफुल इसका मिर्ची का कलर आया है और कितनी बढ़िया ये कुक भी हो गई हैं, इसने घी भी छोड़ दिया। इतनी बढ़िया हमारी हरी मिर्ची की दही वाली चटपटी सी सब्जी बनके हो गई है तैयार। और इसको आप इंजॉय कर सकते हैं पराठे के साथ, दाल चावल के साथ। और अगर घर में कोई सब्जी नहीं भी बनी हुई ना, तो फटाफट फ्रिज में से हरी मिर्ची निकालिए और इसको इस तरह से दही में छौंक लगाइए और इन्जॉय करिए। तो बहुत ही बढ़िया सी सब्जी बनती है हरी मिर्ची की। अगर रेसिपी पसंद आई हो तो like कीजिए, कमेंट ज़रूर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए। ओके, बाय बाय, फिर मिलेंगे।